आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, so today our question is, let A and B are two square matrix of order n. A relation R is defined such that R is equals to A comma B, ordered pair A comma B, such that A is equals to P inverse BP for some invertible matrix P. Then R is option 1 equivalence, reflexive only, symmetric only, transitive only. ठीक है, तो हमें ऑप्शन चेक करने के लिए हमें क्या चेक करना पड़ेगा, ये बताना है या वो केवल रिफ्लेक्सिव हो या सिमेट्रिक हो या ट्रांजिटिव हो या इक्विवेलेंस हो। देखो अगर हम इक्विवेलेंस रिलेशन चेक करते हैं तो इक्विवेलेंस में क्या होना जरूरी है, रिफ्लेक्सिव भी होना जरूरी है, सिमेट्रिक भी होना जरूरी है और ट्रांजिटिव भी होना जरूरी है। मतलब तीनों अगर हम चेक करते हैं, अगर कोई एक होगा तो हमें पता चल जाएगा कि ये केवल एक है, वो two square matrix है एन ऑर्डर के। ठीक है, और रिलेशन क्या डिफाइन है, R is equals to define है ordered pair A comma B such that A is equals to P inverse B P, और P जो है वो क्या है हमारा एक इन्वर्टेबल मैट, तो P जो है हमारी क्या है, एक इन्वर्टेबल मैट्रिक्स है, इन्वर्टेबल मैट्रिक्स। ठीक है, ये हमारे पास गिवन है। ठीक, तो अब हम क्या चेक करेंगे, इक्विवेलेंस के लिए हम पहले रिफ्लेक्सिव चेक कर लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम पहले रिफ्लेक्सिव चेक कर लेंगे। तो रिफ्लेक्सिव देखो क्या बोलता, तो रिफ्लेक्सिव हमारा बोलता है कि जैसे यहाँ पे ए कॉमा बी है तो सेम पेयर होना चाहिए। तो रिफ्लेक्सिव बोलता है कि अगर ए कॉमा ए आर में बिलोंग कर रहा है तो हमारी क्या कंडीशन होगी कि ए जो होगा वो इक्वल हो जाएगा पी इनवर्स ए पी के। ठीक है, ए जो होगा वो इक्वल हो जाएगा पी इनवर्स ए पी के। तो ये कंडीशन तो ट्रू हो जाएगी अगर पी हमारी आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। आइडेंटिटी मैट्रिक्स का इनवर्स वही होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स होता है। तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स का अगर ए के साथ मल्टीप्लिकेशन कराते हैं तो ए मैट्रिक्स आती है। हमें पता है ना कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स का ए के साथ मल्टीप्लिकेशन वही मैट्रिक्स देता है। तो अगर पी अगर हमारा आइडेंटिटी है तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स का इनवर्स आइडेंटिटी, तो identity into A into identity A के इक्वल आ जाएगा। तो यहाँ पे हम लिखेंगे which is true for P is equals to identity matrix, right. तो यहाँ से ये कंडीशन तो सेटिस्फाई हो रही है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा रिफ्लेक्सिव हो जाएगा, राइट, ये हमारा रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। ठीक है, ये हमारा रिफ्लेक्सिव हो जाएगा। अब हमें चाहिए सिमेट्रिक। ठीक है, हम क्या, हमें क्या चाहिए, सिमेट्रिक की कंडीशन चाहिए। तो यहाँ से हम सिमेट्रिक फाइंड कर लेंगे। ठीक है, अब सिमेट्रिक देखो हमसे क्या कहता है कि अगर ए बी आर में बिलोंग कर रहा है तो बी ए बी आर में बिलोंग करना चाहिए, राइट। तो यहाँ से हमारे पास है कि अगर ए कॉमा बी आर में बिलोंग कर रहा है, ठीक है, फॉर मैट्रिक्स पी के लिए, तो बी ए बी आर में बिलोंग करना चाहिए। तो ए बी अगर आर में बिलोंग कर रहा है तो कंडीशन क्या थी कि A is equals to P inverse B P, right.
तो हम क्या करते हैं, और हमारे पास P एक मैट्रिक्स है, P is a matrix, ठीक है, एक P matrix है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पे P का मल्टीप्लाई करा देते हैं तो पूरे दोनों बोथ साइड, तो ये हो जाएगा P A is equals to, ये हो जाएगा P into P inverse B P, ठीक है। अब P जो है वो हमारी invertible मैट्रिक्स है, ठीक है, तो P into P inverse जो होगा वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स के इक्वल आ जाएगा, राइट, ठीक है। तो यहाँ से इसको सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू जो आएगी ये आ जाएगी P A is equals to identity matrix into B P, तो identity into B is B, right, ठीक है। तो ये हो जाएगा P A is equals to B into P, ठीक है। तो अब हम पीछे से क्या करते हैं, इसमें पोस्ट में P इनवर्स का मल्टीप्लाई करा देते हैं दोनों तरफ, तो same for P inverse P is I, तो P P inverse is also I, तो P A P inverse जो है वो B के इक्वल आ गया। तो इसको अगर हम लिखें तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि B is equals to P A P inverse, right. तो यहाँ से ये आ गया कि B A जो है, यहाँ से ये कंडीशन आ रही है ना कि B A is also belongs to R for matrix P inverse. अब P matrix के लिए, फॉर मैट्रिक्स P के लिए ये ए बी आर में बिलोंग कर रहा था, तो फॉर मैट्रिक्स P इनवर्स के लिए ये B कॉमा A R में बिलोंग करेगा। तो यहाँ से हम ये लिख सकते हैं कि R is symmetric, right, R is symmetric. अब देखो रिफ्लेक्सिव भी प्रूव, प्रूव हो गया, सिमेट्रिक भी प्रूव हो गया, हमारा लास्ट क्या है, ट्रांजिटिव, तो ट्रांजिटिव प्रूव कर देते हैं, ठीक है। ट्रांजिटिव आ जाएगा तो इक्विवेलेंस रिलेशन आ जाएगा, राइट। तो ट्रांजिटिव के लिए क्या होता है, ट्रांजिटिव के लिए ए बी आर में है, बी सी आर में है, तो ए सी भी आर में होना चाहिए, राइट, यही होता है। तो यहाँ से अगर हम देखें तो ए कॉमा बी अगर आर में बिलोंग कर रहा है, ठीक है, ट्रांजिटिव के लिए, and B comma C R में बिलोंग कर रहा है, तो यहाँ से कंडीशन क्या हो जाएगी कि ए कॉमा बी अगर आर में बिलोंग कर रहा है तो A is equals to P inverse B P, और बी और सी आर में बिलोंग कर रहा है तो यहाँ से ये हो जाएगा कि B is equals to P inverse C P, right. तो यहाँ से हम ये लिख सकते हैं कि A is equals to, ये लिख सकते हैं P इनवर्स B की वैल्यू क्या थी, P इनवर्स सी पी, तो यहाँ पे लगा दो P inverse C P into P, ये B की वैल्यू पुट कर दी यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ से ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास A is equals to P inverse into P inverse, that is P inverse का whole square C into P into P is P square, right, ये आ गया, ठीक है। तो अब देखो P इनवर्स का होल स्क्वायर है तो इसको हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं कि A is equals to P square का whole inverse C into P square. जैसे हमने उसको प्रूफ कर दिया था P के लिए, फिर वो आ गया था P इनवर्स के लिए, तो सेम ये भी तो आ गया P square matrix के लिए। ये देखो P स्क्वायर को अगर हम कोई मैट्रिक्स x consider कर लें तो ये हो जाएगा a is equals to x inverse C x where x is equals to P square. तो सेम डेफिनेशन आ गई, राइट। तो यहाँ से ये पता चल गया कि a कॉमा c जो है वो बिलोंग कर रहे हैं R में for matrix P square, P square matrix के लिए। तो R तो क्या हो गया हमारा, R is transitive, ठीक है, R हमारा ट्रांजिटिव हो गया। अब हमने ये देख लिया कि वो रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है और ट्रांजिटिव भी है। तो जो R है वो क्या होगा हमारा, इक्विवेलेंस रिलेशन रखेगा। तो यहाँ से हम लिखेंगे सो R is equivalence, ठीक है, R जो होगा वो क्या होगा, इक्विवेलेंस होगा। तो अपना ऑप्शन देखो कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन वन इक्विवेलेंस करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।